जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है नीति वचन की पुस्तक, उसका 25वां अध्याय और उसका 21वां और 22वां वचन। वचन कहता है, यदि तेरा शत्रु भूखा हो तो उसे खाने के लिए भोजन दे, और यदि वो प्यासा हो तो उसे पीने के लिए पानी दे, क्योंकि इससे तो उसके सिर पर अंगारों का ढेर लगाएगा और यहोवा तुझे प्रतिफल देगा। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरे अद्भुत वचन सुखदायक और आशीषित है। दोस्तों, मसीह जीवन के तीन मुख्य नियम हैं। इनमें पहला नियम है प्रेम का नियम, दूसरा है क्षमा का नियम और तीसरा है दोष न लगाने का नियम। हालेलुया। दोस्तों, ये नियम क्यों बनाए हैं परमेश्वर ने? क्यों परमेश्वर के वचन हमें समझकर उसके उसकी तरह अपने जीवन को बिताना चाहिए? क्योंकि परमेश्वर कहता है, यदि तेरे शत्रु में घमंड की भूख है तो अपने आप को दीन कर, यदि उसे गुस्से की भूख है तो अपने आप को नम्र कर, और यदि वो तुझे मारना चाहता है तो अपने तो अपना दूसरा गाल आगे कर दे। इससे तो उसके सर पर अंगारों का ढेर लगाएगा, यानी कि पश्चाताप की भावना उसके अंदर आएगी, तेरे से प्यार करेगा। वो वचन जो परमेश्वर चाहता है, परमेश्वर कहता है कि अपने दुश्मनों से प्यार करो, और अपने दुश्मनों से प्यार ही मत करो, अपने दुश्मनों के दिल में रहो। इसलिए परमेश्वर कहता है कि उस वचन के अनुसार जब तू चलेगा तो परमेश्वर का प्रतिफल तेरे अंदर मिलेगा। अगर तेरा दुश्मन, अगर तेरा दुश्मन तुझे मारना चाहता है तो अपने गाल को आगे कर, दीन कर, नम्र कर, ताकि तू उसके सर पर अंगारे रख दे। दोस्तों, क्या है ये अंगारे? ये अंगारे परमेश्वर का न्याय है। आग परमेश्वर के न्याय को प्रदर्शित करती है। वो अंगारा जब उसके मन में जाएगा, उसके अहम को जला देगा, उसके स्वार्थ को जला देगा, उसके गुस्से को जला देगा, और वो पश्चाताप की अग्नि में जलकर पश्चाताप करता हुआ परमेश्वर के चरणों में आएगा और खुद दीन बन जाएगा, नम्र बनेगा और परमेश्वर के अनुग्रह का अनुग्रह को पाएगा। दोस्तों, हम चाहते हैं, परमेश्वर चाहता है कि परमेश्वर का अनुग्रह सब लोगों के लिए हो, सब लोगों के लिए। इसलिए परमेश्वर चाहता है कि अगर तुम मसीह जीवन बिताना चाहते हो तो प्रेम की भावना तुम्हारे अंदर होनी चाहिए। वो प्रेम की भावना सिर्फ हमारे शब्दों से प्रदर्शित नहीं होनी चाहिए, बल्कि प्रेम की भावना हमारे कार्यों से भी प्रदर्शित होनी चाहिए। इसलिए मत्ती 5:43 से 45 के बीच में लिखा हुआ है कि जो तुम्हें सताते हैं उनके लिए प्रार्थना करो। हालेलुया। लूका 6:27 कहता है, जो तुमसे घृणा करते हैं उनकी भलाई करो। Praise the Lord. प्रकाशितवाक्य 3:19 कहता है कि मैं जिनसे प्रेम करता हूं उनको डांटता और ताड़ना देता हूं, इसलिए कि वो सरगर्म हो और मन फिराएं। परमेश्वर का जो ज्ञान है, परमेश्वर की जो नीति है, परमेश्वर का जो नियम है, वो संसार से बिल्कुल अलग है मेरे दोस्तों। वो कहता है धन्य है वो जो मन के दीन है। वो ये नहीं कहता कि धन्य वो है जिनके पास पैसा है, जिनके पास ताकत है, जिनके पास दौलत है। नहीं, वो कहता है धन्य है वो जो मन के दीन है, धन्य है वो जिनका मन शुद्ध है, क्योंकि वो परमेश्वर को देखेंगे। धन्य है वो जो धार्मिकता के भूखे प्यासे हैं, क्योंकि वो आनंद पाएंगे, सुख पाएंगे, शांति पाएंगे, परमेश्वर के राज्य को देखेंगे, परमेश्वर की उपस्थिति को महसूस करेंगे। मेरे दोस्तों, ये वचन, ये नियम हमारे जीवन में लागू हो, इसके लिए हमें भरसक कोशिश करनी है और वैसा ही जीवन बिताना है जैसे यीशु मसीह ने बिताया था, वैसे ही कदमों के अनुसार चलना है जैसे यीशु मसीह चला था। और हम विश्वास करिए कि वो लक्ष्य, वो मंजिल तक जरूर पहुंचेंगे, क्योंकि परमेश्वर के वचन हमारे साथ है। और परमेश्वर का जब वचन हमारे साथ होता है तो परमेश्वर की शक्ति, परमेश्वर का अनुग्रह, परमेश्वर की दया, परमेश्वर की सामर्थ्य हमारे साथ रहती है। ये उसका वादा है, ये उसका वादा है कि जब तू मेरे वचन के अनुसार चलेगा तो मुझे पाएगा, जब तू मेरे वचन के अनुसार काम करेगा तो मेरी उपस्थिति होगी और चिन्ह चमत्कारों के द्वारा मैं तेरे जीवन में काम करूंगा, क्योंकि ते-, मेरा वचन तेरे अंदर है। जब उसके वचन के अनुसार हम चलेंगे। इसलिए दोस्तों, हमारे जो भी दुश्मन है हम दिल से माफ करें, दिल से प्रेम करें और उनके दिल में रहें। सिर्फ माफी ना करें, हमें उनके दिल में रहना है, अपने लिए जगह बनानी है और उसके लिए हमें अपने आप को दीन करना है, अपने आप को नम्र करना है, अपने आप को नीचा करना है। हमें उसके गुस्से के सामने अपने आप को बिल्कुल दीन करके अपने आप को तोड़ना, अपने अहम को तोड़ना है, अपने घमंड को तोड़ना है, ताकि हम उसको पा सकें, उसको पा सकें। क्योंकि परमेश्वर की इच्छा है कि वो शख्स जो तेरा दुश्मन है वो मेरा बच्चा है, हम उसको पा सकें। हालेलुया। इसलिए बहुत ज़रूरी है मेरे दोस्तों कि आपके ऑफिस में हो सकता है आपका कोई विरोधी हो, आपके धंधे में हो सकता है कोई आपका विरोधी हो, आपके पड़ोस में हो सकता है कोई आपका विरोधी हो, लेकिन आपके चाल चलन से, आपके व्यवहार से, आपके बोलने से, आपके बैठने उठने से, आपके काम करने के तरीके से आप उसके मन को प्यार से भर दें, भर दें अपने प्यार से। वो प्यार जो परमेश्वर ने आपको दिया है, वो वचन जो परमेश्वर ने आपको दिए हैं, वो भावनाएं जो परमेश्वर ने आपको दिए हैं, वो विचार जो परमेश्वर ने आपको दिए हैं, उन विचारों के द्वारा आप उनके मन को प्यार से भर दें और परमेश्वर के प्रतिरूप को उनके मन में बसा दें, ताकि उनका घमंड, उनका गुस्सा, उनका स्वार्थ, उनकी लालच, उनकी नफरत सब उस आग में जल जाए। वही आग जो परमेश्वर के न्याय की आग है। आइए हम दोस्तों प्रार्थना करते हैं। पिता परमेश्वर, तेरे पवित्र सामर्थ्य नाम में अद्भुत शिफा है। यस लॉर्ड, प्रेम का नियम अद्भुत है और हम इस प्रेम के नियम के अनुसार अपने जीवन को चलाते हैं, इसलिए हम धन्यवाद देते हैं। सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष मांगते हैं। हो सकता है मेरी बहन कोई होगा जो आप, कोई होगा जिसने आपको चोट पहुंचाई हो, हो सकता है उसे माफ़ करिए। जब तक आप माफ़ नहीं करेंगे तब तक परमेश्वर का प्रतिफल नहीं पाएंगे। हो सकता है कि जो आपके जीवन को छल रहा हो उसे माफ़ करिए। अगर आप माफ़ नहीं करेंगे तो आप प्रतिफल नहीं पाएंगे प्रति प्रभु का। हमारे लिए सबसे ज़रूरी क्या है? परमेश्वर का प्रतिफल, न कि इंसान के विचार, न कि इंसान की भावनाएं। हमें मनुष्यों के लिए नहीं, परमेश्वर के लिए जीना है। इसलिए आइए सुनने वाले हर भाई बहन के लिए सुख और शांति और चंगाई मांगते धन्यवाद देते हैं। प्रार्थना आपने सुनी कबूल की। आमीन, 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 आमीन।